हेलो एवरिवान, वेलकम टू माई चैनल, हिंदी टारोटैक रिपल टू, मैं हूँ पललवी, कैसे हैं आप सभी लोग, I hope आप सभी अच्छे होंगे सो गाईज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हो एक और नई रीडिंग, और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है, कि आप जिस परसंद से बेहर जादा प्यार करते हैं, या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, उनकी true hidden feelings क्या हैं आपको ले यानि कि एक ऐसी सची भावनाई देखने की कोशिश कर रहे हैं, जो उनके दिल में तो हैं, लेकिन वो चाहा कर भी express नहीं कर पा रहे हैं, कह नहीं पा रहे हैं, ठीके, बस गाईज, आपको यहाँ पर यह ज़रूर ध्यान रखना होगा, रीडिंग जो भी होगी, वो general collective or timeless reading होगी, married, unmarried, कोई भी परसन ये reading देख सकता है, all sign based यहाँ पर reading होगी, gender specific बिल्कुल भी नहीं होगा, यानि कि लड़का लड़की कोई भी reading देख सकता है, तो चलिए चेक कर लेते हैं, और देख लेते हैं, कि इस परसन की क्या true hidden feelings हैं, आपको लेकर या इस रिष्टे को ल रही हूँ, तो आप अपने परसन के बारे में जरूर सोचेगा, या उनका नाम जरूर लीजेगा, ताकि आप अपने आपको इस reading से connect कर पाएं, ठीक है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजेगा, और अगर आप मेरे साथ पहले से ह हुए हैं, तो लाइक जरूर कीजेगा, गाइड कीजेगा, प्लीज सब्सक्राइब, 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 प्ल आप अपने पार्टनर का नाम जरूर लेते रहिएगा आपके लिए इजी हो जाएगा रीडिंग से अपने आपको कनेक्ट कर पाना इस परसन की डेफिनेटली जो भी इस वक्त में जिन्दगी है ना उसमें ये अपने आपको काफी जादा बेरंग जैसा फील करते हैं और इन्हें पता है कि इस जीवन में या इस लाइफ में जो इनकी खुशिया आएंगी या ये जो रंग आएगा वो सिर्फ और सिर्फ आपके साथ ही आएगा आपके प्यार से ही जीवन में रंग भर पाएगा बहुत जादा अपने आपको अकेला फील कर रहे हैं एवन इस परसन ने अपने आपको आईसोलेट कर रखा है अपने इस अकेले पन में इन्हें अकेला रहना अकेला ही अपने लाइफ को जीना इस वक्त में ज्यादा अच्छा लग रह रहा है और क्योंकि ये उस अकेले पन में आप से जुड़ पाते हैं आपकी यादों से जुड़ पाते हैं और जो भी इनकी missing energy है आपको लेकर वो उसके लिए लोगों के सवाल इनके आसपास नहीं रह पाते तो ये परसन इसलिए काफी जादा अकेला रह रहे है हाला कि इन्हें उस अकेले पन में अपनी जिन्दगी काफी जादा बेरुखी काफी जादा बेरंग महसूस होती है लेकिन फिर भी उस अकेले पन में इन्हें आपकी याद रहती है ठीके आपकी यादों का साथ इनके पास रहता है इस person के बहुत ज़्यादा दिल में है कि आपसे मिलना चाहते हैं आपसे बात करना चाहते हैं क्योंकि miss ये definitely आपको बेह ज़्यादा कर रहे हैं आपको spy बहुत जादा करते हैं क्योंकि इस person के दिमाग में हर वक्त यही चलता रहता है कि आपकी life में क्या चल रहा है आप क्या कर रहे हो आपकी life किस तरह से stable है तो काफी जादा chances है कि आपको किसी fake ID से spy करते हो और अगर इन्होंने आपको block कर रखाए तो definitely कभी block से unblock करते ह कभी फिर वापस से block कर देते हैं यानि कि आपको पता ही नहीं चलता इस person का कि यह कब आपको block से unblock करके आपको देखते हैं और फिर वापस से block कर देते हैं काफी लंबे समय से यही करते हुए दिख रहे हैं यह भी दिख रहे है एजन की काफी वक्त हो गया है इन्हें ऐसा करते हुए मुझे यहाँ पर यह दिख रहा है कि इस परसन से इस रिलेशेशिप को खराब करने में या इस दूरियों को लेकर आने जो दूरिया आई है ना उसमें इनकी साइट से कुछ गलती हुई थी तो यह डीप इनसाइड उन गलतीयों को मानतों रहे हैं कि हाँ यह गलतीया इनसे हुई हैं लेकिन यह उस गलती को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं वो भी अपने इगो की वज़ज़ से इनका इगो वहाँ पर आ जाता है कि अपने मुझे नहीं बोलेंगे कि इनसे भी गलती हुई है या इन से गलती हुई है पास्ट में डेफिनिटली आप लोगों के बीच में जो भी चीजे हुई है उसमें ने रियलाइज हो रहा है कि हाँ अगर उसमें गलती आपकी थी तो इनकी भी थी जैसे ये आपसे काफी वक्त से इस बात से नराजगी दिखा रहे हैं कि उस गलती में इनकी साइट से कुछ गलत नहीं हुआ था आपकी साइट से ही बहुत कुछ गलत हुआ था तो ये परसन कहीं न कहीं वो गलतीयां जो खुद से रियलाइज कर रहे हैं उसे ये आपसे बता नहीं रहे हैं से डीप इंसाइट छुपाते हुए दिख रहे हैं। या आपकी उस गलती के लिए आपको सौरी बनकर सौरी बोलकर या आपकी उस सौरी को एकसेप्ट करकर कही न कहीं ये बड़े बन जाएंगे तो इस रीजन की वज़े से ये चुप बैठे हैं। ताली दोनों तरफ से बजी है ये बात यहाप पूरी तरह से क्लियर है। वो बात और है कि ये परसन आपको जादा रियलाइस कराने की धुन में लगे हुए हैं। कि आप उस चीज को मानो, आपकी साइट से ज़्यादा गलती है। तो ये डीप इनसाइड आपसे ये चुपा रहे हैं कि हाँ, इन्हें एहसास हो गया है कि मिस्टेक इनकी साइट से भी होई है। मुझे आपर ये दिखरा है कि ओकी आप इस परसन से बात नहीं कर रहे हो या आपने भी अपने आपको चुप कर लिया है। तो वो चीजे इनके इगो को हर्ट कर रही हैं। अगर आप जाकर sorry बोल देते, आप चीजों को सारा दोश, सारी गलतियों को अपने उपर डाल लेते ना, तो definitely इनका इगो satisfy हो जाता या इनका इगो boost हो जाता। पर आपने ऐसा नहीं करा, तो वो चीजे इने और जादा दर्द दे रहे हैं। आप क्यों नहीं ऐसे कर रहे हो, क्योंकि हो सकता है past में जबी भी ऐसा हुआ हो, तो आप जाकर इने मना लेते हो, या गलती ना होने के बाद भी आप उस चीज को let go करने के लिए बोलते हो, या हो सकता है sorry भी आप ही बोलते हो, लेकिन इस बार आपने क्योंकि ऐसे नहीं कर तो वो चीजे इस पसंद के ego को hurt कर रही है यानि कि past में आपने हमेशा इस पसंद को इनकी गलतियों का एहसास दिलाने ही नहीं दिया उससे पहले चीजों को सुल्टा लिया चीजों को solve कर लिया तो इस पसंद को वही आदत पड़ गई है कि आप ही आकर चीजों को deal करोगे solve करोगे और आप ऐसा नहीं कर रहे हो तो इस पसंद को उन चीजों से फरक पड़ रहा है इन्हें ऐसा लग रहे है कि आप बदल रहे हो आपको पहले इतना फरक पड़ता था यानि कि अब आपको या तो इन से प्यार नहीं रहा या अब आप इन कितनी तरह से care नहीं करते हो तो वो चीजे ने परिशान कर रही है आपका attention पाना चारे है आपकी care पाना चारे है आपकी तरह से आपकी sorry लेना चारे है और आप वो कर नहीं रहे हो तो वो चीजे इस person को बहुत परिशान कर रही है काफी ज़्यादा hopeful अभी भी है hope अभी भी नहीं खोई है मैंने आपको बोलाना बहुत stubborn energy यहाँ पर दिख रही है तो काफी hopeful है कि आप आओगे क्योंकि आप इनसे प्यार करते हो उस प्यार की वज़ा से ही आप इनके पास आओगे तो यह ऐसा भी दिख रहा है यहाँ पर ठीक है daydreaming बहुत करते है कि चीजे सही हो जाएंगी इनके मन मुताबिक हो जाएंगी जैसा यह चाहते हैं उसके मन मुताबिक हो जाएंगी और जिस way में यह stability चाहते हैं जिस way में यह रिष्टा चाहते हैं चाहें दोस्ती तक ही रहे उस way में यह चाहते हैं तो उसी तरह से हो जाएगा वो भी इस वज़ा से क्यूकि आप इनसे प्यार करते हो आप इनके लिए बहुत जादा परिशान रहते हो इस reason की वज़ा से यहाँ पर number 3 मुझे दिखाई दे रहा है letter V दिखाई दे रहा है A B यह हो सकता है March month आपसे relate कर सकता है S letter दिख रहा है यह L दिख रहा है तो आपके person यह आपके नाम के अक्षर हो सकते हैं यह G है यहाँ पर ठीके मुझे यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि आप क्योंकि ऐसा नहीं कर रहे हो और आप अपने आप पर focus लगाए हुए बैठे हो तो वो चीजे इस person को आपके लिए इस तरह से सोचने के लिए मजबूर कर रही हैं कि आप ना इस point पर आकर थोड़ा सा selfishly behave कर रहे हो आप selfishly काम कर रहे हो तो इन्हें ऐसा भी feel हो रहा है और मुझे यह भी दिख रहा है कि काफी ज़्यादा chances है आप थोड़ा सा अच्छे से status डाल रहे हो अच्छे photo डाल रहे हो DP डाल रहे हो जिसमें आप अपनी life को enjoy कर रहे हो तो वो चीज़ें ने jealousy feel कर रहे है यालिकि इन पर असर डाल रहे है कि कहां तो आकर आपको ये चीज़ों को solve करना चाहिए कहां आप अपनी life को खुछ से enjoy कर रहे हो तो वो चीज़ें ने बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे है और वो भड़ास निकालने के लिए ये परसन बहुत ज़्यादा इच्छा भी रखते है कि आपको message करें और आपसे वो भड़ास निकालें कि यहाँ पर आपको इनकी care करनी चाहिए या आप selfishly behave करके दिखा रहे हो तो वो भड़ास निकालने के लिए भी आपको message करना चाह रहे है और कभी वो message हटा देते हैं कभी फिल लिखते हैं कभी block कर देते हैं यानि कि वो चीज़े ना इस परसन को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है ठीक है बहुत ज़्यादा बेचैनी सीन के मन में डाल रही है और यहाँ पर यह भी दिख रहा है उस बेचैनी से निकलने के लिए यह परसन कहीं न कहीं अपने आपको बाहार लेकर जाते हैं दोस्तों में रखना चाहते हैं ताकि आसपास लोग रहें तो उससे यह आपकी तरफ जैसे इनका बार-बार ध्यान चला जाता है वो हट जाए वो डाइवर्ट हो जाए पर अबिसली इस परसन के मन से आप नहीं जा रहे हो इनका ध्यान आपसे डाइवर्ट नहीं हो पा रहा है और यह परसन जब नहीं कर पाते हैं आपसे अपना mind diver तो ये past में जो आपके बीच में जगड़े हुए हैं उसे याद करते हैं और फिर उससे अपने आपको strong करते हैं उससे याद करते हैं कि हाँ वजह ये थी अलग होने की नराजगी दिखाने की तो ऐसा भी ये बहुत जादा करते हुए हाँ पर दिख रहे हैं अपने mutual friends से काफी ज़्यादा आपके बारे में बातचीत करते हैं लेकिन directly way में नहीं करते क्योंकि इन्हें doubt रहता है कि वो आप तक इनका message ना पहुचा दे तो बातचीत करना तो चाते हैं उनसे आपके बारे में जानना तो चाते हैं लेकिन directly way में या फिक खुल कर कुछ भोल नहीं पा रहे हैं इन्हें definitely ऐसा लग रहा है कि इस वक्त में आप selfishly behave कर रहे हो या इनकी care नहीं कर रहे हो या इन्हें attention नहीं दे रहे हो तो वो चीज़ें ने बहुत जादा परेशान कर रही हैं यहाँ पर letter 3 मुझे बहुत जादा important आप लोगों के लिए दिख रहा ह है ठीक है S letter P letter बहुत जादा prominent यहाँ पर आया है देकि इस person के साथ यह हो रहा है कि यह चीजों को clear तो करना चाहते हैं लेकिन अपनी गलतिया मानने में अभी समर्थ नहीं हो पा रहे हैं अपनी गलती को मानने के लिए तयार नहीं हो पा रहे हैं वहाँ पर इनका ego आजाता है जिस reason की वजह से ठीक है definitely आपके साथ रिष्टे को देखना भी चाह रहे हैं आपका tension भी पाना चाह रहे हैं लेकिन यह सब चीजें आप से इसले चुपा रहे हैं ताकि इस person की weakness आपको दिखना जाए कि यह अभी भी आपके लिए feelings रख रहे हैं यह आपको अभी भी बे इनकी सच्छी hidden भावनाई क्या है इनको लेकर guide कीजिए निवस्ता हिए तो देखे पहले आया है death the hierophant judgment six of wands four of pentacles eight of swords and bottom of the deck भी हाँ पर आया है ace of swords ठीक है तो energies यहाँ पर Gemini, Libra and Aquarius, Mithun, Tulin, Kumbh राशी की काफी जादा strong energy आई है उसके अलग है Taurus, Virgo and Capricorn, Vrishap, Kanya and Makar राशी, Aries, Leo and Sagittarius, Mesh, Sing and Dhanu राशी उसके अलग है यह तीनों यहाँ पर Scorpio की energy आई है देखे मुझे basically यहाँ पर यह दिख राए कि यह person जो भी आप लोगों के बीच में चीजे होई है जिस reason की वज़े से इस रिष्टे का death हुआ है यह उसमे clarity लेकर आना चाहते है definitely यह person आप से बताना चाहते हैं कि क्या mistake हुई, किस से mistake हुई, किस की बात किस से ज़्यादा hurt करी यह चीजे यह clear करना चाहते हैं बट मुझे यहाँ पर यह दिख राए कि यह person इस रिष्टे पर या आप पर किसी तरह से जीत हासिल करने के लिए आपके मुझे से ज़्यादा गलतिया निकलवाने की कोशिश में लगे हुए हैं कि इस चीज में जो रिष्टे का death हुआ है न वो आपकी sight से ज़्यादा हुआ है या आपकी गलती ज़्यादा थी हाँ पर यह भी दिख रहा है ठीक है मतलब इस परसन के साथ ही हो रहा है कि यह खुद से परेशान है खुद से स्टक है खुद से इनको यह लग रहा है कि यह आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं लेकिन इनको एक जीत की होड लगी हुई है कि इस चीज में ये जीते, आप ना जीतो, या फिर इन्होंने इस रिष्टे को, इस प्यार को हार और जीत के गेम में कनवर्ट कर दिया है, ये भी दिख रहा है, ये पसन इतने जादा परेशान है, आप से जैसे बात नहीं हो पा रही है, इस रिष्टे में कुछ हो नहीं पा रहा है, इतने जादा परेशान है, इतने जादा स्टक है कि इस से निकलने के लिए बहुत जादा प्रेयर भी करते है जिस भी भगवान में आप भरोसा करते हों तो उनसे प्रेयर भी करते हैं और काफी ज़्यादा चांसेज है कि इस मामले में किसी से गाइडेंस भी लेते हों लेकिन फिर भी ये पसन एक जीत की होड में बैठे हुए हैं और अपने आपको स्टक करे हुए बैठे हैं इस चीज इसे खुद से परेशान होने के बाब वजूद भी ऐसा कर रहे हैं ठीक है क्योंकि इन्होंने इस प्यार को जीत और हार में convert करके रख दिया है इस वज़ा से ठीक है चलिए देख लेते हैं इनके messages कि आप से क्या कहना चाहते हैं गाइड कीजिए निवर्स क्योंकि परेशान तो यह भी बेहर जादा हैं लेकिन प्यार को इन्होंने इस वक्त में कुछ और ही बना दिया चार पाँच छे साथ आठ चलिए यह भी आ रहा था ले लेते हैं तो देखें यहाँ पर आया है आई विल कम बैक तो डेफिनेटली यह परसन आपकी तरफ आना चाहते हैं लेकिन इगो की वज़े से आ नहीं रहे हैं तो मैंने आपको बोला कि डेफिनेटली इन्हें अपनी गलतियों का डीप इंसाइड एहसास हो रहा है जिस मामली में इन्हें काफी जादा सौरी फील हो रहा है और यह उस चीज को और जादा संभाल नहीं पा रहे हैं ठीक है क्योंकि यह अपने आपको इतना जादा स्ट्रॉंग भी नहीं समझ रहे हैं मैंने आपको बोला इस परसन को अभी भी होप है कि आप खुछ से इनकी तरफ बढ़ोगे क्योंकि प्यार तो आपने भी इनसे करा है तो यह उसी के इंतजार में बैठे हुए हैं यहाँ पर तो मैंने आपको यह भी बोला कि यह परसन अपने आपको बिजी रखने के लिए बहुत जादा फ्रेंड्स के बीच में जाते हैं ताकि इन्हें आपका ध्यान ना आए या जो भी इन्होंने गलती करी हैं वो बात इन्हें याद ना आए I saw you with someone else that broke my heart because I love you a lot यार तो हो सकता है इन्होंने आपको किसी और परसन के साथ देख लिया हो जिसको लेकर आप लोगों के बीच में काफी जादा arguments हुए हो हाला कि उस चीज की clarity ने लेनी थी लेकिन इन्होंने वो ना करी हो उस चीज के लिए भी आपसे sorry बोलना चाहते हैं I hope you stay happy या आशा करते हैं कि आप खुश होंगे overall क्योंकि ये person आपके photo dp आप अच्छे status डाल रहे हो तो इन्हें ऐसा ही हला कि वो चीजे ने jealousy feel कराती हैं लेकिन उस चीज के लिए ये आपसे ऐसा कहना चाहते हैं कि ये आशा करते हैं कि आप खुशी होंगे ये show off नहीं कर रहे होंगे आप all the songs remind me of you तो आपकी बाते आपके यादे आपसे related जो भी पल है जो भी songs है ने आपकी याद दिलाते हैं I am moving on तो try बहुत कर रहे हैं move on करने की पटकर नहीं पा रहे हैं I want to come back but I can't now तो मैंने आपको बोला आना चाहते हैं लेकिन ego की वज़़े से ये आ नहीं रहे हैं उपर स ठीक है तो इसलिए ये आ नहीं रहे हैं ना आने की वज़़ा इनकी यहाँ पर यह दिख रही है चलिए आपके लिए guidance के cards और निकाल लेते हैं आपके archangels आपसे क्या कहना चाहते हैं उस विशय पे गाइड कीजे निवस प्लीज डिवाइन प्लीज आके angels प्लीज हो लिए angels प्लीज इस प्लीज इस प्रिट गाइड मुझे गाइड कीजे बताएए मेरे viewers से आप क्या कहना चाहते हैं उनिवस गाइड कीजे बताएए तो फर्स्ट वन इस वाइट विच hunter bottom of the deck है great teacher तो दिखे basically आपसे ये बोला जा रहा है कि आपने अपने आपको चुप कर रखा है या इस बार आप अपनी गलती को मानने के लिए तयार नहीं हो आप चाहते हो कि इस रिष्टे में balance हो अगर गलती आपसे हुई है तो अगले से भी हुई है अगर आप इस form में हैं और इस चीज़ को लेकर कभी कभी आप थोड़ा सा light हो जाते हैं या थोड़ा सा emotionally weak हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है इस वक्त में आप अपने partner के कही न कहीं एक teacher बने हुए हो जिसमें आप उन्हें एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे हो कि अगर एक relationship में mistake हुई है इस रिष्टे में कुछ गलती हुई है तो सिर्फ और सिर्फ आपकी नहीं है हर वक्त ये रिष्टा हार या जीत के पलड़े म नहीं पड़ा रहेगा ये चीजे सिखाने के लिए आप कुछ कर रहे हो तो इस वक्त में definitely आप इनके teacher बने हुए हो तो इस चीज को लेकर कभी भी guilt मत feel कीजेगा आप basically अपने लिए भी stand ले रहे हो अपने self respect के लिए stand ले रहे हो तो इन चीजों को आप बहुत lightly लेकर चलि अगर अगला इन चीजों को लेकर तयार नहीं रहता है अगला अगर आपको respect देने के लिए agree नहीं हो पाता या उसकी ego ही हापर बहुत जादा important है रिष्टी की बजाए तो definitely ऐसा रिष्टा आगे चल कर भी बहुत जादा नुकसान आपको पहुचा सकता है या आगे चल कर भी दिक्कते पैदा कर सकता है तो इस वक्त में आप एक hunter हो आपको इस लडाई में डरना नहीं है घबराना नहीं है और लो तो बिल्कुल भी feel नहीं करना अगर अगला आपको respect देने के लिए balance देने के लिए नयाय देने के लिए agree है तो definitely आगे भी इस रिष्टे का future bright ही र तो हमेशा आपको ही compromise करना पड़ेगा या आपको ही जुकना पड़ेगा या आपको ही हमेशा ना हार जीत के पलणे में बैठना पड़ेगा तो आप basically जो भी कर रहे हो वो सही कर रहे हो आप सही रास्ते पे हो सही track पे हो अगले को कुछ समझाने के लिए ही आप ये सब कर तो इन चीजों को लेकर डरिये मत और जो भी आपकी इच्छाएं हैं उसके लड़ियेगा ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है ठीक है इन्हें रिग्रेट फील कराना है तो वो कराना है कि दोनों तरफ से मिस्टेक हुई है इस चीज को लेकर तो आई होप आपको रीडिंग पसं लोगों के लिए लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ हम लोगों का प्यार यूही बना रहे आज के लिए बस इतना ही ओके बाबाई